इतना छोटा कद रखिए कि सभी आपके साथ में बैठ सकें और इतना बड़ा मन रखिए कि जब आप खड़े हो जाएं तो कोई भी बैठा ना रह सके। नमस्कार, मैं हूं Kamal shrimali, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल में और aaj ka rashifal यानी कि 8 February के इस विशेष एपिसोड में। साथ ही आप सभी को बधाई और शुभकामनाएं जिनका जन्म दिवस है, मैरिज एनिवर्सरी है या कोई विशेष यादगार दिन है। तो आइए सबसे पहले बात करते हैं आज के पंचांग की। आज 8 February 2021 को सोमवार है। आज के विशेष उपाय में ब्रह्म मुहूर्त का ही विशेष महत्व क्यों है और इसके फायदे क्या हैं, इस एपिसोड के अंत में बतलाऊंगा। संवत 2077 का माघ कृष्ण पक्ष चल रहा है। आज द्वादशी तिथि है और मूला नक्षत्र है दोपहर के तीन बजकर के बीस मिनट तक, उसके बाद में पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र आरंभ हो जाएगा। आज चंद्रमा धनु राशि में ही रहेंगे। अब बात करते हैं राहु काल की। आज प्रातः सात बजकर के तीस मिनट से लगा करके नौ बजे तक राहु काल रहेगा और राहु काल में प्राय कोई शुभ कार्य का आरंभ नहीं किया जाता है, लेकिन शुभ चौघड़िया मुहूर्त जो मैं बता रहा हूं उसमें हर शुभ कार्य का आरंभ किया जाता है और इस समय काल का लोग इंतजार करते हैं। दोपहर चार बजकर के बाईस मिनट से लगा करके शाम को सात बजकर के बाईस मिनट तक एग्जैक्ट आपको तीन घंटे का टाइम मिलने वाला है, अर्थात दो चौघड़िया शुभ मुहूर्त आपको यूज करने को मिलेंगे। आइए अब बात करें यात्रा मुहूर्त की। आज दक्षिण दिशा में यात्रा करना शुभ है, वहीं आज पूर्व दिशा में और आग्नेय दिशा में, साउथ ईस्ट दिशा में दिशा शूल लगा रहेगा, तो ऐसी स्थिति में इस दिशा में यात्रा करने से बचना चाहिए। लेकिन बहुत ज़्यादा आवश्यक होने पर दूध पीकर के यात्रा का आरंभ कर सकते हैं। ये दिशाशूल दोष का परिहार हुआ। आइए अब बात करें आज के शुभ ग्रह योगों की। आज सूर्योदय कालीन कुंडली में रोचक महापुरुष योग, सुनफा योग, वरिष्ठ योग, पर्वत योग, अमर योग, शंख योग, नीच भंग राजयोग और केंद्र त्रिकोण राजयोग का साथ मिलेगा। यदि आप भी जानना चाहते हैं कि आपकी कुंडली में कितने राजयोग हैं, कितने शुभ योग हैं, कितने धन योग हैं या महत्वपूर्ण योग है, तो आपके पास में आपकी राजयोग की कुंडली होनी चाहिए। तो राजयोग की कुंडली में आपकी कुंडली के शुभ योग, अशुभ योग, मिश्रित योग, उन सभी की कैलकुलेशन और साथ साथ में हर योग का आपके जीवन पर क्या प्रभाव पड़ेगा यह आप जान सकते हैं। जीवन में एक बार ही कुंडली बनानी होती है और वो कुंडली इतनी विस्तृत बनाई है ताकि वो जिंदगी भर काम आए। और यदि आप चाहते हैं कि आपकी राजयोग की कुंडली आपके पास में हो तो आपको घर बैठे आपकी राजयोग की कुंडली आपको मिल सकती है। सिर्फ उसके लिए स्क्रीन पर जो नंबर है उस पर संपर्क करना है।
आइए अब बात करें लाख रुपए की। हमारे बुजुर्गों ने हमें बताया है कि बाहर से जब भी आप घर आएँ, लौट करके वापस घर में प्रवेश करें तो कुछ न कुछ अवश्य बाहर से लेकर के आएँ, चाहे वो कुछ नहीं तो पेड़ का एक डाली या पेड़ का पत्ता ही क्यों नहीं हो। इससे घर में समृद्धि बढ़ती है और घर में कोई कमी नहीं रहती। बहुत छोटा सा प्रयोग है और ये छोटे छोटे उपाय अपना करके आप भी अपने जीवन को बहुत ज़्यादा सुखद, बहुत ज़्यादा समृद्धिमय बना सकते हैं। सिर्फ आपको उपायों को अपनाने तो है। आइए अब आरंभ करें aaj ka rashifal 8 February 2021 के लिए। आरंभ करेंगे मेष राशि से। मेष राशि के लिए राशि से नाइन्थ हाउस में भाग्य भाव में चंद्रमा विराजमान है। ये चंद्रमा मिक्स रिजल्ट ही देता है। नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार प्रत्यारी तारा का साथ जो कि शुभ नहीं है, अष्टक वर्ग में 25 डॉट, ये कॉम्बिनेशन 67% नेगेटिव और 33% सपोर्टिव है। ऐसी स्थिति में आज आप जो भी काम करेंगे वो प्रेशर में काम करेंगे, भय में काम करेंगे, दबाव में काम करेंगे, दुखी होकर के काम करेंगे, नौकरी जाने का खतरा आप पर मंडराने लगेगा या आपको आभास हो जाएगा कि कुछ न कुछ तो मिस्टेक हो चुकी है जिसको सुधारने का समय है। और यदि आप गवर्नमेंट सेक्टर में तब भी आपके लिए स्थिति नेगेटिव है, सीनियर्स आपकी गलती को पकड़ेंगे और आपको पनिश कर सकते हैं, आपको नोटिस पकड़ाया जा सकता है, शो कॉज नोटिस पकड़ाया जा सकता है या ऑफिस में मेमो पकड़ाया जा सकता है। तो जितना ज़्यादा आप शांत रहेंगे, जितना ज़्यादा आप अपने आप को कंट्रोल करके रखेंगे, उतना ज़्यादा आपके लिए बेटर रहेगा। और जो बिजनेसमैन है उनके लिए भी आज का दिन कुछ बहुत ज़्यादा सुखद नहीं है या आपको लापरवाही महंगी पड़ सकती है, भारी पड़ सकती है। आर्ग्यूमेंट करने की कोशिश नहीं करें और साथ ही साथ मेंटली स्टेबल बने रहें, अपना कंसंट्रेशन अपने काम पर रखें। और जहाँ तक भाग्य की बात है, आज भाग्य का सपोर्ट आपको बहुत कम मिलने वाला है, 33% ही मिलने वाला है, इसलिए मेहनत ज़्यादा करनी पड़ेगी। और मेहनत ज़्यादा करेंगे थकेंगे भी ज़्यादा, कमजोरी भी ज़्यादा आएगी और रुकावटें भी आज आपको परेशान करेगी। हेल्थ वाइज भी आज आप छाती में दर्द हो सकता है या फिर घुटनों में दर्द हो सकता है, जॉइंट पेन आपको परेशान कर सकते हैं। जो आज यात्रा में है उनके लिए बहुत अच्छा सुखद स्थिति तो नहीं है, फिर भी सावधानी से यात्रा पूरी करने का प्रयास करें। आज का लकी कलर है रेड कलर और आज का लकी नंबर है नंबर वन। आइए अब बात करें वृषभ राशि की। आपकी राशि से एट्थ हाउस में मारक भाव में चंद्रमा विराजमान है। यह चंद्रमा शुभ परिणाम नहीं देता है। नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार जरूर संपत तारा का साथ मिल रहा है जो कि शुभ है। अष्टक वर्ग में 31 डॉट है। ये कॉम्बिनेशन इस चंद्रमा को 67% सपोर्ट करता है, पॉजिटिव बना देता है, लेकिन 33% फिर भी राशि से एट्थ हाउस का चंद्रमा है, इसलिए नेगेटिव फल मिलने आवश्यक है, जरूरी है। राशि से 12वें भाव में मंगल भी आपको नेगेटिव बना सकता है, आपको बहुत ज़्यादा क्रोधी या ये बोल सकते हैं आपके अंदर नेगेटिविटी बहुत ज़्यादा आ सकती है। राहु फर्स्ट हाउस में दिमागी घोड़े बहुत ज़्यादा दौड़ाएगा और सेवन्थ हाउस में केतु अपनी पर्सनल लाइफ के लिए ज़्यादा लालायित करेगा।
ऐसी स्थिति में आज आप लड़ाई झगड़े के लिए, झुंझलाहट के लिए, इरिटेशन के लिए या व्यग्रता के लिए जाने जाएंगे। शांति नहीं रखी तो आकस्मिक आपदाओं में, विपत्तियों में या झूठे इल्जाम में आपको फंसाया जा सकता है, आपको कानूनी मामलों से परेशान होना पड़ सकता है। ऐसी स्थिति में जितना ज़्यादा शांति के साथ में आप जीवन व्यतीत करेंगे, अर्थात आराम से रहेंगे, यदि कोई गलती भी हो जाती है तो जितनी जल्दी माफ़ी मांगेंगे उतना अच्छा है। और सामने वाला हावी होना चाह रहा है तो कोई बात नहीं, आज आपका वक्त नहीं है, इसलिए साइड में हो जाइए। घर में भी अपने पेरेंट्स से या जीवन साथी के साथ में और या फिर संतान के साथ में विवाद हो सकता है। हालांकि संतान से विवाद होने की स्थितियां बहुत कम है, लेकिन ऐसा हो जरूर सकता है। तो खाने पीने के मामलों में आपको डाइजेशन सिस्टम में प्रॉब्लम आ सकती है और या फिर लंग्स से संबंधित कोई इन्फेक्शन परेशान कर सकता है। और खाने पीने के मामलों की वजह से दस्त या बवासीर की स्थिति भी परेशान कर सकती है। और जो आपका आचरण है, जो आज आप व्यवहार करेंगे, वो व्यवहार ज़्यादातर आपका लोक निंदा के लिए जाना जाएगा, अर्थात आज आपका आचरण सही नहीं रहेगा। आज का लकी कलर है रेड कलर और आज का लकी नंबर है नंबर फाइव। आइए अब बात करें मिथुन राशि की। आपकी राशि से सेवंथ हाउस में दाम्पत्य सुख भाव में चंद्रमा विराजमान है। यह चंद्रमा शुभ माना जाता है। नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार अधिमित्र तारा का सात और अष्टक वर्ग में थर्टी वन डॉट, ये कॉम्बिनेशन इस चंद्रमा को हंड्रेड परसेंट पॉजिटिव बना देता है। ऐसी स्थिति में जो पार्टनरशिप में है, जो कॉन्ट्रैक्टर्स हैं, उनके लिए आज बहुत अच्छा दिन है। साथ ही साथ जो लोग लेन देन में, एजेंसी बिजनेस में, या फिर वो लोग जो कोई न कोई ढंग से ट्रेडिंग करते रहते हैं, उनके लिए भी बहुत अच्छा दिन है, गेन का दिन है, या ये बोल सकते हैं फाइनेंशियल स्ट्रेंथ आज बढ़ने वाली है, आपकी कैपिटल बढ़ने वाली है। जानकारी में वृद्धि होगी, रिसोर्सेज से गेन होगा या फिर रिसोर्सेज डेवलपमेंट होंगे, वाहन का सुख बोल सकते हैं, या फिर जो लोग अपना ट्रांसफर चाहते हैं या अच्छी पोस्ट चाहते हैं, उनके लिए भी आज सही लोग टकरा सकते हैं या सही आपको लिंक मिल सकता है, उससे आपका फायदा होगा। राशि से सातवां चंद्रमा दाम्पत्य सुख भाव में चंद्रमा कहा जाता है, तो बहुत अच्छा दाम्पत्य सुख, संतुष्टि, अच्छा खाना पीना और पहनने से, और जो लोग आज यात्रा में हैं उनको भी सुखद एहसास होने वाला है, उनकी यात्रा संपन्न सफलता से होने वाली है। आज का लकी कलर है पिंक कलर और आज का लकी नंबर है नंबर थ्री। आइए अब बात करें कर्क राशि की। आपकी राशि से सिक्स्थ हाउस में रोग भाव में चंद्रमा विराजमान है। यह चंद्रमा शुभ माना जाता है। नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार क्षेम तारा, कल्याणकारी तारा का सात और अष्टक वर्ग में बीस डॉट, ये कॉम्बिनेशन इस चंद्रमा को हंड्रेड परसेंट पॉजिटिव बना देता है। और इसी के साथ में राशि से टेंथ हाउस में मंगल, वो बहुत सुखद है। राशि से सेवंथ हाउस में बृहस्पति की स्थिति, वो भी सुखद है, दाम्पत्य सुख के लिए भी, घर गृहस्थी के लिए भी। चाहे आप मेंटल स्ट्रेंथ की बात करें, गृहस्थ सुख की बात करें, संतान सुख की बात करें, फाइनेंस की बात करें और धर्म की बात करें, बृहस्पति हर मामले में आपको सपोर्ट करेगा।
तो ऐसी स्थिति में मंगल और बृहस्पति, शनि, सूर्य और बुध और शुक्र सारे ग्रहों की दृष्टियाँ लग्न पर है, अर्थात आपकी राशि पर है, और राशि का अधिपति ही बृहस्पति के घर में है, बृहस्पति के भाव में है। ऐसी स्थिति में लगभग सारे प्रयास सफल होने वाले हैं, चाहे वो प्रयास कोई रिश्ता जमाने के लिए हो सकते हैं, वो रिश्ता जॉब के लिए हो सकता है, या वो जो मेहनत है, वो एफर्ट है, वो जॉब के लिए हो सकता है, कोई बिजनेस के लिए हो सकता है, फाइनेंशियल गेन के लिए हो सकता है, या अपने विरोधियों को शांत करने के लिए हो सकता है, अपनी बीमारी से राहत के लिए हो सकता है, भाग्य वृद्धि के लिए हो सकता है, या अपना नेम फेम बढ़ाने के लिए हो सकता है। कोई भी एफर्ट हो, कोई भी मामला हो, कोई भी सेक्टर हो, आज आपकी स्थिति ज़्यादा बेटर होगी, ज़्यादा आप हावी रहेंगे अपनी प्रॉब्लम्स के ऊपर और स्टेटस में इंप्रूवमेंट आएगा। जो लोग यंगस्टर्स हैं वो अपने अपोजिट जेंडर के दोस्तों के साथ में या आकर्षण में दोस्तों के साथ में घूमेंगे फिरेंगे, आनंदित रहेंगे। सुखी पारिवारिक जीवन, सभी सांसारिक सुख आज मिलने के योग हैं और जो आज यात्रा पर हैं उनके लिए स्थिति बहुत ज़्यादा बेहतरीन है। स्टूडेंट के लिए स्थिति बहुत ज़्यादा अच्छी है और स्पेशली यदि आज कोई इंटरव्यू है, कोई कंपटीशन का एग्ज़ाम है या फिर आपको किसी से मिलने जाना है, ये स्थिति आपको सपोर्ट करती है। आज का लकी कलर है ब्लू कलर और आज का लकी नंबर है नंबर नाइन। आइए अब बात करें सिंह राशि की। आपकी राशि से फिफ्थ हाउस में शिक्षा और संतान भाव में चंद्रमा मौजूद है। ये चंद्रमा मिक्स रिजल्ट ही देता है और यूँ भी नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार विपत तारा का सात और अष्टक वर्ग में 24 डॉट, ये कॉम्बिनेशन इस चंद्रमा को 67% वीक नेगेटिव बना देते हैं, 33% ही आपको सपोर्ट मिल पाएगा। तो ऐसी स्थिति में आज आपको मेंटली स्ट्रेस ज़्यादा मिलेगा, आप चिंताओं में ज़्यादा घिरे रहेंगे। जो भी आपके इक्विपमेंट्स हैं वो भी आज आपको धोखा दे देंगे, या वर्क फ्रॉम होम कर रहे हैं आज तो आपका लैपटॉप खराब हो जाएगा, आपका डेस्कटॉप खराब हो जाएगा और या फिर वाईफाई का कनेक्शन आज गायब हो जाएगा, या इंटरनेट इंटरनेट का कनेक्शन इतना वीक रहेगा कि आप काम से झुंझला जाएंगे। और ऐसी स्थिति में या तो बच्चे भी ज़्यादा परेशान कर सकते हैं और या फिर जो आपका व्हीकल है वो भी आज आपको परेशान करने में पीछे नहीं रहेगा। अर्थात जो आज आपका दिन है वो ऑब्स्टिकल्स में, मेंटल हैरेसमेंट में, खींचातानी में ही जाएगा और हेल्थ भी आज आपको कोई बहुत अच्छा साथ नहीं देगी। एनर्जी लेवल या आपका स्ट्रेंथ आज आपको वीक दिखाई देगी। इसलिए थोड़ा सा रिलैक्स होकर के अपने आप को पीस में ला करके कामकाज करने का कोशिश करें, जितना हो सकता है उतना करें। कोई ज़रूरी नहीं है कि आप दूसरों के कंपैरिजन में आकर के अपने शरीर का नुकसान करें या अपने आप को बहुत ज़्यादा हताश और निराश करें, ये सही नहीं है। जो महिलाएं गर्भवती हैं उनको अपनी केयर आज ज़्यादा करनी चाहिए और लापरवाही से बचना चाहिए। हो सकता है आप बहुत फटाफट काम करती हैं, आप बहुत फुर्तीले हैं, लेकिन जब आप गर्भवती हैं तो आपको एक्स्ट्रा अटेंशन के साथ में, एक्स्ट्रा केयर के साथ में अपने कामकाज निपटाने चाहिए। छोटी सी गलती भारी हो सकती है।
आज आप बच्चों की आवश्यकताओं से, बच्चों की जो डिमांड है उससे बहुत परेशान हो सकते हैं। और राशि से फिफ्थ हाउस का चंद्रमा में दो चीज़ों से सावधान रहना चाहिए। एक, स्पेकुलेशन, जुए, सट्टे में, गैम्बलिंग में, लॉटरी में गेन नहीं मिलेगा, इन्वेस्टमेंट से दूर रहना है। और दूसरे, जो प्रेम प्रसंगों में, जो रिलेशनशिप में, उनके लिए स्थितियां बेटर नहीं हैं, उनको बचना चाहिए, क्योंकि राशि से पांचवा चंद्रमा आपको कहीं न कहीं साजिश का शिकार बना सकता है या आप बदनाम हो सकते हैं। एक्सपेंसेस बहुत ज़्यादा हो सकते हैं, फिजूल खर्ची हो सकती है, आप ये मान करके चलिए, तो उससे जितना बचेंगे उतना आपका पैसा बचेगा। आज का लकी कलर है रेड और आज का लकी नंबर है नंबर फाइव। आइए अब बात करें कन्या राशि की। आपकी राशि से फोर्थ हाउस में सुख भाव में चंद्रमा विराजमान है। ये चंद्रमा सुख नहीं देता है, उल्टा दुख ही देता है। नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार अधिमित्र तारा का साथ मिल रहा है, ये शुभ स्थिति है। और अष्टक वर्ग में 26 डॉट, ये कॉम्बिनेशन आपको 67% सपोर्ट कर रहा है, अर्थात आपको बचाव का साधन बनाएगा। 33% फिर भी आपको दुख भोगना पड़ेगा, नेगेटिविटी को फेस करना पड़ेगा। तो ऐसी स्थिति में 33% ही सही, आप अनस्टेबल हो सकते हैं, कंफ्यूज हो सकते हैं, या फिर आप लोगों से मिसगाइड हो सकते हैं। आप कुछ और कहना चाहते हैं, स्थिति कुछ और है और कोई आपको सिखा कुछ और रहा है कि आपको ये अप्लाई करना है, इस ढंग से बात करनी है। तो अपने ऊपर भरोसा करना है, ना कि दूसरों के बहकावे में आकर के अपनी ज़िंदगी खराब करनी है। ज़्यादातर यही होता है कि दूसरे जो मिसगाइड करते हैं, दूसरे चाबी भरते हैं और आप उस ढंग से ही ट्रीट करते हैं, वो आपकी ज़िंदगी को ख़राब कर देते हैं, क्योंकि दूसरे नहीं चाहते कि आपकी ज़िंदगी अच्छी रहे या आप सुख में रहें। कौन हो सकते हैं ये लोग? ये आपको अपने आसपास जानकारी करके आप उनको जान सकते हैं, आप उनसे सावधान रह सकते हैं। आज के दिन अपनी आर्ग्यूमेंट पावर पर, अपनी टंग पावर पर शांति रखनी है, धैर्य रखना है, इमीडिएट रिएक्शन करने से बचना है और आज का जवाब कल देने के बारे में सोचना है। और बहुत बार धोखा इसलिए होता है कि हम इमीडिएट रिएक्ट करते हैं, तो ऐसी स्थिति में जहां पर भी आपको बचने की गुंजाइश है वहां पर एक सेंटेंस काम लीजिए, मैं कल सोच करके बताता हूं, उसमें आपकी सेफ्टी ज़्यादा है। राशि से चौथा चंद्रमा सामान खो जाने के लिए, चोरी हो जाने के लिए, नुकसान हो जाने के लिए प्रसिद्ध है। ऐसी स्थिति में अपना वैल्यूएबल सामान हम लोग यूं ही रख देते हैं, इधर इधर रख देते हैं। हर किसी की आदत होती है, मेरी भी आदत है, लेकिन फिर भी हम एक चीज़ डिसाइड कर दें कि हमको यहाँ बैठ के साइड में ही कुछ रखना है, चाहे घड़ियाँ हैं, अपना पर्स है या जो कुछ भी है, वो आप वहाँ रख सकते हैं। क्योंकि बहुत से लोग होते हैं चैन खोल करके, अंगूठी खोल करके बाथरूम में रख देते हैं, फिर भूल जाते हैं और उसके बाद में जब याद आता है तब तक वो चीज़ गायब हो चुकी होती है। जो लोग रिलेशनशिप में हैं, प्रेम प्रसंगों में, उनके लिए आज का दिन अच्छा नहीं है। आप अधिकार जमाने की कोशिश करेंगे और आप फेल हो जाएंगे।
राशि से फोर्थ चंद्रमा आपको छाती में दर्द या पेट की गड़बड़ी दे सकता है और साथ ही साथ माताजी के साथ में आर्ग्यूमेंट हो सकता है और या फिर उनकी सेहत को लेकर के चिंता हो सकती है। आज अपने कामकाज में, अपने कैरियर में आपको ज़्यादा अटेंशन देना पड़ेगा या ज़्यादा आपको कंसंट्रेट करना पड़ेगा, नहीं तो आज आपके घर में जो हुआ है, स्टार्टिंग जहाँ से नेगेटिव हुई है, सारा दिन आपका नेगेटिव गुजरेगा, उसको नहीं गुजरने देना है। इसलिए जो घर की बातें हैं वो घर में ही छोड़ करके निकल जाइएगा और ऑफिस में यदि कोई वाद विवाद होता है तो वो वाद विवाद ऑफिस में ही छोड़ करके फिर घर आइएगा, सारी चीज़ों को लेकर के मत घूमिएगा। आज का लकी कलर है पर्पल कलर और आज का लकी नंबर है नंबर थ्री। आइए अब बात करें तुला राशि की। आपकी राशि से थर्ड हाउस में पराक्रम भाव में चंद्रमा विराजमान है। ये चंद्रमा बहुत ज़्यादा शुभ माना जाता है और यों भी नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार संपत तारा का सात और अष्टक वर्ग में थर्टी एट डॉट, ये कॉम्बिनेशन आपको हंड्रेड परसेंट इस चंद्रमा को पॉजिटिव बना रहा है और हंड्रेड परसेंट फायदा मिलेगा। ऐसी स्थिति में आज का दिन आपके सर्कल में इंप्रूवमेंट हो सकता है, आपकी स्ट्रेंथ में, आपके कॉन्फिडेंस में, आपके नेम फेम में इंप्रूवमेंट आपको दिखाई दे सकता है। और या फिर ये बोल सकते हैं कि जो आपके कॉम्पिटिटर्स हैं, जो आपके विरोधी हैं, जो आपके शत्रु हैं, उनके खिलाफ आज आप जो एक्शन लेंगे वो एक्शन एकदम तीर की तरह लगेगा और एक साथ में बहुत सी सिचुएशन को कंट्रोल कर देगा या उनको डाउन कर देगा। आपका कॉन्फिडेंस आज बहुत शानदार रहेगा। बहुत से लोग आज इमोशनल होकर के कोई दोस्ती को कबूल करेंगे, एक्सेप्ट करेंगे और घर और घर के बाहर दोनों तरफ आप सफल रहेंगे और बहुत खुश रहेंगे, आनंदित रहेंगे। अर्थात हर तरफ आपकी सफलता आपका इंतजार करेगी। आज का लकी कलर है ग्रीन कलर और आज का लकी नंबर है नंबर सेवन। आइए अब बात करें वृश्चिक राशि की। आपकी राशि से सेकंड हाउस में धन और संपत्ति भाव में चंद्रमा विराजमान है। ये चंद्रमा मिक्स रिजल्ट देने के लिए विख्यात है। नक्षत्र तारा सिद्धांत से प्रत्यारी तारा का सात और अष्टक वर्ग में 45 डॉट, ये कॉम्बिनेशन इस चंद्रमा को 67% पॉजिटिव और 33% वीक बना देते हैं। ऐसी स्थिति में संयम के साथ में, धैर्य के साथ में यदि आप आज के दिन को पार करेंगे तो आपका नुकसान बच सकता है, क्योंकि नए कामों में, नए एफर्ट्स में, नए प्रोजेक्ट में, नए स्टार्टअप में आपको ऑब्स्टिकल्स ज़्यादा देखना पड़ेगा। काम आपका बहुत धीरे धीरे चलेगा या ये बोल सकते हैं कामों को आपको धक्का मारना पड़ेगा तब काम होगा। फाइनेंशियल गेन की जगह आपका पैसा फंस सकता है। ऐसे फ्रॉड लोगों से मुलाकात हो सकती है या वो आपको बॉटल में उतार सकते हैं, लेकिन आपको बॉटल में उतरना नहीं है। ऐसी स्थिति में इमीडिएट रिएक्शन करने से बचिए और उनकी योजनाओं को समझिए और उसके बाद में टाइम लीजिए, मैं सोच करके बताता हूँ, उसमें आप नेगेटिव में, नुकसान में आने से बच जाएंगे।
मान सम्मान और प्रतिष्ठा को बचाए रखने के लिए प्रयास करना पड़ेगा, क्योंकि राशि से सेकंड हाउस का जब भी चंद्रमा आता है, व्यक्ति दुर्भावनाओं में, व्यक्ति लालच में या नेगेटिव परिस्थितियों में, पाप प्रवृत्ति में कहीं न कहीं आकर के कुछ ऐसा दुराचार करता है जो उसके लिए बहुत भारी पड़ता है। और ऐसी स्थिति में टेम्परेरी सुख तो मिल सकता है, लेकिन अल्टीमेटली नुकसान बहुत बड़ा हो सकता है। आप कोई भी मामले में ट्रैप हो सकते हैं, नुकसान आपका फाइनेंशियल भी हो सकता है, ब्लैकमेलिंग के शिकार भी हो सकते हैं। ऐसी स्थिति में आपको जहां तक संभव हो आज के दिन बचना चाहिए और हमेशा बचना चाहिए। नेगेटिव स्थिति में तो आना ही नहीं चाहिए। इसका मतलब ये नहीं है कि पंडित जी ने बोल दिया आज ये काम दुराचार नहीं करना है, उसके बाद में अच्छा चंद्रमा हो जब करना है, ऐसा नहीं बोल रहा हूँ। एक्सपेंसेस आज बहुत ज़्यादा होंगे और आपके साथ में काम करने वाले कौन आपके दुश्मन है और कौन आपके सहयोगी हैं, ये भी आज आपको ध्यान पड़ जाएगा। सिर्फ उसके लिए आपको अपने आंख और कान खुले रखना है। आज का लकी कलर है सिल्वर कलर और आज का लकी नंबर है नंबर वन। आइए अब बात करें धनु राशि की। आपकी राशि भाव में फर्स्ट हाउस में ही चंद्रमा विराजमान है, ये बहुत ज़्यादा शुभ माना जाता है। लेकिन नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार वध तारा का साथ जो कि शुभ नहीं है और अष्टक वर्ग में 19 डॉट सिर्फ, ये भी बहुत ज़्यादा सपोर्टिव नहीं है। तो ऐसी स्थिति में फर्स्ट हाउस में चंद्रमा होते हुए भी 67% वीक और 33% ही आपके लिए सपोर्टिव है। ऐसी स्थिति में आज के दिन आप जो भी एफर्ट करेंगे, फाइनेंशियल गेन के लिए एफर्ट करें, कोई काम काज को आप कंप्लीट करने के लिए करें, आपको ऑब्स्टिकल्स का ज़्यादा सामना करना पड़ेगा। नेगेटिव लोग ज़्यादा टकराएंगे या आपके कामकाज में टांग बहुत ज़्यादा अड़ाएंगे और ऐसी स्थिति में भाग्य का सपोर्ट तो आपको मिलेगा, लेकिन उसके बावजूद भी आप मायूस ज़्यादा रहेंगे, असंतुष्ट ज़्यादा रहेंगे। जो लोग आज यात्रा पर हैं उनकी फिर भी यात्रा कंप्लीट हो जाएगी, लेकिन यात्रा का उद्देश्य जो सोच के गए थे, जो परसेंटेज में सोच के गए थे, वो वॉल्यूम तो आपको नहीं मिल पाएगा। हेल्थ आज फिर भी अच्छी रहेगी। सांसारिक सुख की स्थिति, गृहस्थ सुख की, दाम्पत्य सुख की स्थिति, ये सब कुछ मिलेगी, लेकिन नींद आज आपको कम आएगी और साथ ही साथ आज आपको एक प्रकार से आदर सत्कार वाली जो स्थिति होती है उसमें भी आपको कुछ कमी दिखाई देगी कि आप मिलने भी गए थे लेकिन सामने वाले ने रेस्पॉन्ड बहुत प्रॉपर नहीं किया। ये खामी आज आपको लगेगी और इससे आप दुखी भी होंगे या आप अपने आप में इंसल्ट फील करेंगे। आज का लकी कलर है ब्लू कलर और आज का लकी नंबर है नंबर सिक्स। आइए अब बात करें मकर राशि की। आपकी राशि से ट्वेल्थ हाउस में एक्सपेंसेस भाव में चंद्रमा विराजमान है। यह चंद्रमा शुभ नहीं माना जाता है। नक्षत्र तारा सिद्धांत से मित्र तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 27 डॉट, ये कॉम्बिनेशन इस चंद्रमा को 67% बचाव का साधन बना देता है। अर्थात 67% आपके लिए पॉजिटिव है, 33% आपके लिए वीक है। तो नेगेटिव चंद्रमा में 67% पॉजिटिव का मतलब है कि वो आपको नेगेटिविटी से बचाएगा।
राशि से पहले भाव में शनि और सूर्य, चाहे पिता पुत्र हैं लेकिन है विरोधाभासी, सूर्य जहां डोमिनेटिंग बना देता है तो शनि वहां जिद्दी बना देता है। शुक्र और बुध दोनों एक साथ में है, फर्स्ट हाउस में ही है। ऐसी स्थिति में लॉजिक बहुत ज़्यादा लगाएंगे, हर चीज़ के पीछे रीज़न ढूंढेंगे, जब तक रीज़न समझ में नहीं आएगा जब तक बात नहीं मानेंगे। सूर्य और बुध दोनों एक साथ में आर्ग्यूमेंट पावर बहुत अच्छी रहेगी। ज़्यादा आर्ग्यूमेंट करने पे आदमी को एक प्रकार से कुतर्की बोला जाता है। एक होता है तर्क और एक होता है वितर्क। तो जहां पर कुतर्की हो जाए, अर्थात कोई भी बात को मानना नहीं है लेकिन उसमें क्वेश्चन निकाल करके बोलना है या आर्ग्यूमेंट करते रहना, उसको कुतर्की बोला जाता है। तो ऐसी स्थिति में आज आपको संयम और धैर्य ज़्यादा रखना पड़ेगा, तभी आप शांत और संतुष्ट रह पाएंगे। चाहे ग्रह स्थितियां आपके फेवर में ज़्यादा है, 67% आपको सेफ्टी मिल रही है, उसके बावजूद भी आज आप खर्चा बहुत ज़्यादा कर सकते हैं, व्यर्थ के एक्सपेंसेस कर सकते हैं, जहां ज़रूरत नहीं है वहां दिखावा करने के लिए आप पैसा खर्च कर सकते हैं। हेल्थ में भी आज आप बहुत डिप्रेसिव रहेंगे, नेगेटिव सोच के कारण परेशान हो सकते हैं, या फिर फालतू लोगों के साथ में आर्ग्यूमेंट करके उलझ सकते हैं, या शर्त लगा करके हार सकते हैं। कोई न कोई चोट या दुर्घटना का सामना, स्पेशली लेफ्ट आई में कोई प्रॉब्लम हो सकती है, उससे बचने का प्रयास कीजिएगा। आज घर में आए हुए जो संबंधी होंगे या मित्र होंगे उनके साथ में आर्ग्यूमेंट हो सकते हैं और या फिर उनके साथ में गलतफहमी पैदा हो सकती है। जो व्यापारी लोग हैं उनको इन्वेस्टमेंट करने से, बहुत बड़ी डील करने से बचना चाहिए। और साथ ही साथ जो आज यात्रा पर जाना चाहते हैं उनको मैं स्पष्ट तौर पर कहना चाहता हूं कि एक्स्ट्रा अलर्ट होकर के यात्रा करेंगे तो यात्रा सुविधापूर्ण ढंग से पूरी हो सकती है, खर्चा तो ज़्यादा होगा ही होगा। आज का लकी कलर है पर्पल कलर और आज का लकी नंबर है नंबर फाइव। आइए अब बात करें कुंभ राशि की। आपकी राशि से इलेवेंथ हाउस में लाभ भाव में चंद्रमा विराजमान है। ये चंद्रमा बहुत ज़्यादा शुभ माना जाता है। नक्षत्र तारा सिद्धांत से भी मित्र तारा का साथ मिल रहा है और अष्टक वर्ग में 26 डॉट है। ये कॉम्बिनेशन आपके लिए 100% पॉजिटिव है। और ऐसी स्थिति में राशि से थर्ड हाउस में मंगल शुभ प्रभाव दे रहा है। सिक्स्थ हाउस का लॉर्ड रोग का अधिपति चंद्रमा लाभ से संबंध जोड़ रहा है, तो ऐसी स्थिति में रोग, कर्ज, कंपटीशन, वाद विवाद, इनमें आपको सहायता मिलेगी, सपोर्ट मिलेगा या इन चीज़ों से आप निकल पाएंगे, बच पाएंगे। जो भी आज गेन के लिए प्रयास करेंगे, अपने आप को इंप्रूव करने के लिए प्रयास करेंगे, काम धंधों को आगे बढ़ाने के लिए प्रयास करेंगे और स्पेशली जो काम रुके हुए हैं, पेंडिंग वर्क है, उनको आज हाथ में उठाइए तो वो आपके कंप्लीट होने की स्थितियां ज़्यादा है। बिजनेसमैन के लिए फ़ायदे की, लाभ की, प्रोग्रेस की, एक्स्ट्रा एफर्ट की उम्मीदें आज ज़्यादा है। तो जो जॉब कर रहे हैं उनके लिए भी एप्रिसिएशन ज़्यादा है या सीनियर्स आपको आज वॉच करेंगे और आपकी मेहनत से आपको एक प्रकार से रिकॉग्नाइज करेंगे।
जो लोग ज्योतिष के बारे में, वास्तु के बारे में, मंत्र तंत्र यंत्र के बारे में जिज्ञासा रखते हैं, जानना चाहते हैं, उनको आज वैसा ही कोई साहित्य या ऐसे व्यक्ति से मुलाकात भी हो सकती है और या कोई प्रोग्राम देख करके भी आप अपनी जिज्ञासा का समाधान कर सकते हैं। लाइफस्टाइल अच्छी रहेगी, हेल्थ अच्छी रहेगी और साथ ही साथ यदि कोई जुडिशरी मैटर्स हैं, न्यायिक मामले हैं, कोर्ट कचहरी के कोई मैटर है, उसमें भी आपकी स्थिति बहुत शानदार रहेगी। आज आपकी लाइफ में सुख की स्थिति है, संपन्नता की स्थिति है, प्रसन्नता की स्थिति है, कॉन्फिडेंस की स्थिति है और साथ ही साथ जो यंगस्टर्स हैं वो भी आज बहुत अच्छे फ्रेंड्स के साथ में घूम करके या संतुष्ट रखने वाले फ्रेंड के साथ में घूम करके टाइम पास करेंगे। आज का लकी कलर है व्हाइट कलर और आज का लकी नंबर है नंबर टू। आइए अब बात करें मीन राशि की। आपकी राशि से टेंथ हाउस में प्रोफेशन भाव में, कर्म भाव में चंद्रमा विराजमान है। यह चंद्रमा शुभ माना जाता है, लेकिन नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार वध तारा का साथ शुभ नहीं है। अष्टक वर्ग में 25 डॉट है। ये कॉम्बिनेशन 67% पॉजिटिव, 33% आपको वीकनेस देगा। ऐसी स्थिति में आपको ज़्यादा एफर्ट करने से, ज़्यादा मेहनत करने से या कंसंट्रेशन से आप 100% फायदा भी उठा सकते हैं, क्योंकि भाग्य का फल भी कर्म के आधार पर ही मिलता है। जो कर्म ही नहीं करेगा उसको भाग्य का फल कम मिलेगा और जो मेहनत ज़्यादा करेगा उसको भाग्य का फल भी उसके अकॉर्डिंग मिलेगा, अनुपात में मिलेगा। क्योंकि कोई भी कुंडली में यह नहीं लिखा हुआ है कि ये इतने करोड़ रुपए, इतने रुपए, इतने पैसे कमा करके मरेगा या इतनी प्रॉपर्टी लेकर के मरेगा। समय अच्छा है तो गेन होगा, समय खराब है तो नुकसान हो सकता है और जो इन चीज़ों को पहचान पाएगा वो नुकसान में कमी करेगा या ज़्यादा फायदा कमा सकता या ज़्यादा फायदा कमा पाएगा, ले पाएगा, सर्वाइव ज़्यादा कर पाएगा। तो आप भी इस जो ज्योतिष है या जो गोचर विज्ञान है उसका फायदा उठा सकते हैं। कोई ज़रूरी नहीं है कि हंड्रेड परसेंट आपके ऊपर ही लगेगा, लेकिन अवेयरनेस से अलर्ट रह करके आप नुकसान से तो बच ही सकते हैं, ये तो आपके हाथ में ही है। तो ऐसी स्थिति में आज जो भी आपका कामकाज है, जो भी आपका कैरियर है, जो भी आपका प्रोफेशन है, बिजनेस है, उसमें आपका इन्वॉल्व ज़्यादा रहेगा, आप एफर्ट भी ज़्यादा करेंगे या हो सकता है आप अपने ऑफिस में, फैक्ट्री में ज़्यादा घूमते रहे होंगे, लेकिन आज जहाँ पर आप विजिट कर रहे हैं मैक्सिमम टाइम आप वहाँ निकालेंगे और उन कमियों को वॉच करके दूर करेंगे या अपने कामकाज को आगे बढ़ाने के लिए कोई ना कोई नया थॉट, नया प्रोसेस लाएंगे। आपके कैरियर में इंप्रूवमेंट के योग हैं, सक्सेस के योग हैं। वहीं पारिवारिक जीवन में, दाम्पत्य सुख में भी स्थितियां आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छी है, संतुष्ट कर देने वाली है। इमोशंस अच्छे डेवलपमेंट होंगे या जो भी वाद विवाद है वो भी आज सुलझने वाले हैं। आज का दिन खुशी के लिए, आनंद के लिए, संतुष्टि के लिए, उपहार के लिए, या फिर ये बोल सकते हैं आपका कॉन्फिडेंस बिल्डअप हो जाए उसके लिए जाना जाएगा। आज का लकी कलर है येलो कलर और आज का लकी नंबर है नंबर टू। ये तो हुई बात आज के राशिफल की। आइए अब बात करते हैं आज के विशेष उपाय की, विशेष जानकारी की कि ब्रह्म मुहूर्त का ही विशेष महत्व क्यों है और इसके फायदे क्या-क्या हैं।
आइए मैं आपको बताता हूं। रात्रि के अंतिम प्रहर को ब्रह्म मुहूर्त कहते हैं। हमारे ऋषि मुनियों ने इस मुहूर्त का विशेष महत्व बताया है। उनके अनुसार यह समय निद्रा त्याग करने के लिए अर्थात नींद से उठ जाने के लिए सर्वश्रेष्ठ है, बहुत ही शुभ है, सर्वोत्तम है। और ब्रह्म मुहूर्त में उठने से क्या मिलता है? ब्रह्म मुहूर्त में उठने से सौंदर्य, बल, विद्या, बुद्धि और स्वास्थ्य की प्राप्ति होती है। सूर्योदय से चार घड़ी पहले, लगभग डेढ़ घंटे पहले ब्रह्म मुहूर्त में ही जाग जाना चाहिए। अर्थात ब्रह्म मुहूर्त कब स्टार्ट होता है? यदि मान लीजिए छह बजे सूर्योदय हो रहा है तो साढ़े चार बजे से ब्रह्म मुहूर्त आरंभ हो जाएगा। अर्थात जब भी सूर्योदय होता है उससे डेढ़ घंटे पहले आप गिन लीजिए, वो ब्रह्म मुहूर्त कहलाता है। इस समय सोना शास्त्रों में निषिद्ध है। वैज्ञानिक रिसर्च से ज्ञात हुआ है कि ब्रह्म मुहूर्त में वायुमंडल में जो हवाएं होती है या वायुमंडल प्रदूषण रहित होता है। इसी समय वायुमंडल में ऑक्सीजन, जिसको हम प्राणवायु बोलते हैं, वो मात्रा सबसे अधिक लगभग 41% होती है, जो फेफड़ों की शुद्धि के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। प्योर हवा मिलने से मन, मस्तिष्क ये भी स्वस्थ हो जाते हैं या स्वस्थ रहते हैं। आयुर्वेद के अनुसार ब्रह्म मुहूर्त में उठ करके टहलने से शरीर में संजीवनी शक्ति का संचार होता है। यही कारण है कि इस समय बहने वाली हवा को अमृत तुल्य कहा गया है। इसके अलावा यह समय स्टडी के लिए भी सर्वश्रेष्ठ बताया गया है। रात को आराम करने के बाद में सुबह जब हम उठते हैं तो शरीर और मस्तिष्क दोनों में स्फूर्ति और ताजगी बनी रहती है। महत्वपूर्ण मंदिरों के या प्रमुख मंदिरों के पट भी ब्रह्म मुहूर्त में खोल दिए जाते हैं तथा भगवान का श्रृंगार और पूजन भी ब्रह्म मुहूर्त में किए जाने का विधान है। ब्रह्म मुहूर्त के धार्मिक, पौराणिक और व्यवहारिक जो पहलू है और उनके लाभ को जान करके हर रोज इस शुभ घड़ी में जागना शुरू करें तो बेहतर नतीजे मिलने लग जाएंगे। इस वक्त जाग करके, ब्रह्म मुहूर्त में जाग करके इष्ट या भगवान की पूजा करें, ध्यान करें, पवित्र कर्म करें, ये बहुत शुभ होता है। और इसी समय ज्ञान, विवेक, शांति, ताजगी और निरोग और सुंदर शरीर, सुख और ऊर्जा के रूप में ईश्वर की कृपा बरसने लगती है। यदि आप ईश्वर की कृपा में नहाना चाहते हैं तो फिर उस समय आपको जागते हुए रहना होना चाहिए। तो इस प्रकार से शौक, मौज या आलस्य के कारण देर तक सोने के बजाय खास वक्त आप फायदा उठा सकते हैं उठ करके बेहतर सेहत के लिए, सुख, शांति और समृद्धि के लिए इन नतीजों को प्राप्त कर सकते हैं। तो अच्छा शरीर, अच्छी ऊर्जा या स्वस्थ जीवन, ये सब आपके हाथों में, और इसके लिए ज़्यादा कुछ करना नहीं है, सिर्फ आपको उठना ही है समय पर। तो जो जल्दी सोते हैं वो जल्दी जाग सकते हैं। तो आपको अपना शेड्यूल सही करने से फायदे ज़्यादा मिल सकते हैं।
ये तो था aaj ka rashifal और आज की विशेष जानकारी या उपाय। यदि आप अपनी जन्म कुंडली के बारे में ज़्यादा जानना चाहते हैं, कोई समस्या गंभीर है उसका आप समाधान चाहते हैं, या किसी कोई काम के लिए आप लगातार प्रयास कर रहे हैं उसके बावजूद भी नतीजे आपके अनुसार नहीं आ रहे हैं, आप मेहनत तो बहुत कर रहे हैं, फायदा नहीं मिल पा रहा है, जबकि दूसरे लोग आपसे आगे बढ़ रहे हैं और वो कम मेहनत में बहुत ज़्यादा कमा रहे हैं और आप बहुत ज़्यादा मेहनत में भी उनके आसपास भी नहीं फटक पा रहे हैं, तो इस सिचुएशन को, इस स्थिति को क्या कहेंगे? समय का प्रभाव। क्योंकि जो किस्मत है वो किस्मत समय के ही आधार पर है। जब समय सही है, दशा सही है और आपकी उस कुंडली में जो योग है वो महत्वपूर्ण योग है और उनकी दशा जब आएगी तो व्यक्ति को शुभ फल मिलेंगे ही मिलेंगे। और ठीक इसके विपरीत जो आपकी कुंडली में दुर्योग है, अशुभ योग है, उनकी जब दशा आ जाएगी तो आप भले कितने भी इंटेलिजेंट हो, कितने भी बल बुद्धिवान हैं और कितने भी बड़े आदमी हैं, आपको भी डाउन ट्रेंड पे आना ही पड़ेगा। और यदि आपको पहले से पता है कि ये समय मेरा नेगेटिव है तो जो आपके पास में उसको आप बचा सकते हैं, उसको आप सेव कर सकते हैं। ज्योतिष का फायदा इसी ढंग से लिया जा सकता है। तो यदि आप अपनी जन्म कुंडली का विश्लेषण चाहते हैं तो स्क्रीन पर जो नंबर है उस पर संपर्क करना है। जो भी फ़ोन उठाएंगे हमारी टीम के सदस्य वो आपकी पूरी पूरी सहायता करेंगे, अपॉइंटमेंट बुक करने से लगा करके और अपॉइंटमेंट में बात कराने तक, क्योंकि ये समय टेलीफोनिक कंसल्टेंसी का है। लेकिन आज 8 तारीख को मैं दिल्ली में हूँ, जो मिलना चाहते हैं वो अपॉइंटमेंट बुक कराएं। तो अपॉइंटमेंट जो होते हैं वो लिमिट में रहते हैं, बहुत ज़्यादा भीड़ इस समय संभव नहीं है, इसलिए जो भी अपॉइंटमेंट है वो लिमिट में ही रहेंगे। लेकिन जो दिल्ली नहीं आ सकते वो अपने घर बैठे भी बात कर सकते हैं और उसके लिए अपॉइंटमेंट बुक कराना होगा। जो स्क्रीन पर नंबर दिए जाते हैं या जो भी आपको नंबर दिए जाते हैं स्क्रीन पर या बॉक्स में, डिस्क्रिप्शन में, इसका अर्थ ये नहीं है कि वो फ़ोन मैं ही उठाऊंगा। लोग फ़ोन करते हैं, बोले पंडित जी का नंबर दे दीजिए, तो सिंपल वे में मैं आपको स्पष्ट बता सकता हूं कि जो पंडित जी के नंबर है, मेरे नंबर सिर्फ मेरे फैमिली मेम्बर के लिए हैं और किसी के लिए भी वो नंबर नहीं है, क्योंकि जो ऑफिस के नंबर हैं वो लैंडलाइन नंबर है या मोबाइल नंबर है, उस पर स्टाफ ही बात करेगा और स्टाफ ही अपॉइंटमेंट बुक करेगा। मैं जब बात करूंगा तो वो लाइन पर लगा करके मुझे आपसे बात करवाएंगे। इसलिए आप महानुभाव प्लीज़ कृपा करके मेरे नंबर मांगने के लिए उनको अपशब्द मत बोलिए या उनको प्रेशराइज मत करिए, वो किसी को नंबर नहीं देंगे। आज इस एपिसोड में बस इतना ही। हमेशा की तरह कामना करता हूं कि आप स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें, सुरक्षित रहें। आप अपना और अपने परिवार का, घर के छोटे-छोटे बच्चों का और घर के बुजुर्गों का विशेष ख्याल रखें। आप सभी को मेरा नमस्कार, बहुत बहुत शुभकामनाएं। ईश्वर आपकी रक्षा करे। धन्यवाद।